ये वीडियो कुछ अलग है और कुछ बाते हैं जो मैं करना चाता हूँ आप लोगों से तो बड़ा भाई या छोटा भाई समझ के उमीद है कि आप लोग इन बातों पर अमल करेंगे या एटलीस्ट गौर करेंगे हमारी कंट्री में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है और कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जो जड़ से मिटाई जा सकती हैं उनको अवोइड किया जा सकता है लेकिन वो कर नहीं रहा कोई क्योंकि ना हमें परवा है ना हम आगया के कुछ बोल रहे हैं और ना कोई हमारी सुन रहा है आठ साल की बच्ची का ब्रूटली रेप कर दिया है, उसको मार दिया है, ये कोई इनसान नहीं कर सकता, और ना उनके साथ, ऐसे लोगों के साथ इनसानों जैसा बढ़ता होना चाहिए, हमारे पास YouTube है, Facebook है, Instagram है, Twitter है, इन चीज़ों के पर बात करने के लिए, हम 365 दिन, साल भर कुछ ना कुछ बात करते रहते हैं, लेकिन जब ऐसे issues आते हैं कंट्री में, तो youth के पास power है, कि वो firmly इन चीज़ों के बारे में बात करें, हमारे सबसे बड़ी दिक्कत पते हैं, हमारे पास आवाज है, लेकिन हम सब गूंगे बने बठे हैं, और इसका फायदा उठा रही कि नहीं, पता नहीं, सबसे dangerous चीज़ है, या तो हाँ या तो ना, opinion रखो, अगर आपको लगता है या आपको पता है कि देश में कुछ गलत हो रहा है, तो प्लीज बोलो चुप मत रहो, वहाँ चार लोग बोलेंगे तो उनकी बात कोई नहीं सुनेगा, सब उनको हलके में लेंगे, लेकिन अगर हजार बंदा एक साथ चिला के बात करेगा, तो बात का बहुत impact पड़ेगा, and I really want you guys to use your social media to its maximum extent, आप इस बारे में बात करो, आप कुछ चीजें government तक पहुचा सकते हो, अगर आप एक साथ चिला हो तो, वरना आपकी कोई नहीं सुनेगा, दो दिन ब पतंगड बनाना बहुत जरूरी है, आवास पुचानी बहुत जरूरी है, have an opinion and please stand by it, and I genuinely pray कि जो लोग ऐसी हरकत करते हैं, मासूम बच्चों के साथ, उन लोग के साथ, humanly behavior नहीं होना चाहिए, बिल्कुल, they shouldn't be treated like humans, that's all I wanna say.